नमस्कार दोस्तों आज की सुडियो में Amazon गिफ्ट कार्ड या फिर पेलेटर का पेशा बेंक अकॉंट ट्रांसपर करना सिखाऊंगा खास तो यहां पर गिफ्ट कार्ड का होता ही होता है बट पेलेटर का आप जोगी चेक कर सकते हैं तो मैं आपको जोगी स्ट्रीक से आप ग बता दू कि आभी हमारे यहां पर बेलेंस में चाहिए कम है बड दिखाने के लिए मैं आपको जोगी दिखाने के लिए इतना वेलेश तो है है हमारे पास में कि 7 उपे यहां पर डिशन परके तो इस वजए से आपको दिखा ता हुमें तो उसके लिए आपको जो ही कि जाना है रेजर पे में आपको आकाउंट होगे रहा बना लेना जैसे कि आप देख सकते हैं यह यह वे एक रुपे का अकायंट है तो इस रेजारर रुपय की ऐसे आको ये आपको यह सद्क है। यह थे आपके प्डुक हो किलए निचे आपको थे लिए क्लिक करता हूँ उसके बाथ मैं यहां पर जो ही नीचे आजście आने की बाद को सिंपली gift card का जो दिखा तेरे simply gift card पर आपको click करना है उसके बाद में यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर बहुत सरे wallet यहां पर अविलेबले इसी wallet में हम जोई gift card और pay later दोनों transfer कर सकते हैं तो उसके लिए जो कि Amazon पर क्लिक करते हैं यहां पर जो सेकंड नंबर का है हमारा उस पर ठीक है उसके बाद में आपको जो कि यहां पर पेनों पर क्लिक करना है तो मैं यहां पर पेनों पर क्लिक कर लेता हूं थोड़ी देर लोडिंग होगा उसके बाद में आपको Amazon पर गिफ्ट कार्ड यहा को दिखाता हूं देख सकते हैं उसके उसके बाम में ढुखेसा का यहाँ हो लोगिन ऋपर आ रहा है तो यहाँ को जो पर इसको डाना है यहां पर आपको你在 hai वेटन में एक्टिके सब्सक्राहराई नौटिफिकेशन में आ professors reject खहुआ हुआ तो यहाँ पर कर लिया है और जो कि लोगिन भी कर लिया है जिसे कि आप देख सकते हैं है बेरे पास में यहां पर जो ईकी पूरा विलंस जो आँ 8.14 रुपे वो टोटल आ हुआ है ठीके हमारे पास मी जो 7 रुपय तो हमारा यहाँ पर गिफ्ट कार था और भा आपके सामने लायू दिखाँ हुं दोस्तों में यहां पर जो कि पहन से बहुत आसाने इस ट्रांस्पर कर सकते हैं तो यहाँ पर हम थोड़ा सा वेट करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं गिफ्ट कार्ड का पेशा हमारे यहाँ से कट आये तो मैं आपको जो कि महाँ पर प्रूप भी दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं पर गिफ्ट कार्ट में हमारे पास में जो ही कि आप 6 रुपे बचे हैं पहले साथ थे ठीक है तो यह प्रूब भी हो गया तो इस परकार सापको जो एक रेजर पर की साहिता से ट्रांसपर करना है तो कोई और तरीका मिलेगा मैं डेफिनेटली आपको बता हूँ या फिर आप